Hello student, welcome to online classes in RAMRAJI INTER COLLEGE, Narayanpur, Pritampur, Hirapur, Ambedkar Nagar. I am Premchand Yadav. Today I am going to discuss class 12th math exercise 7.2। चलिए देखते हैं एक्सरसाइज 7.2 में क्या है। यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन आपका है, क्वेश्चन नंबर 27 है कि निम्न में प्रत्येक फलन का समाकलन कीजिए, यानी समाकलन हमें ज्ञात करना है। इसमें है question number 27 under root sine two x cos two x. अब देखिए इसको हम इंटीग्रेट टर्म में क्या लिखेंगे, integration of under root sine two x और cos two x d x. अब देखिए यहाँ पर हम साइन टू एक्स बराबर टी मान ले रहे हैं, तो साइन टू एक्स बराबर टी, तो साइन टू एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू कॉस टू एक्स और बराबर d t by d x. अब डी एक्स इधर ले आएंगे तो क्या आ जाएगा, two cos two x d x बराबर डी टी, तो cos two x d x, d x बराबर क्या हो जाएगा, डी टी बाई टू। अब ये मान हम इसमें प्रतिस्थापित करेंगे। अब देखिए इसमें रखेंगे तो इंटीग्रेशन ऑफ इसका मान हमने टी माना है तो अंडर रूट टी, और इतने का मान कितना आ गया है यहाँ पर डी टी बाई टू। अब देखिए वन बाई टू हम क्या कांस्टेंट है बाहर कर लेंगे, तो integration of under root t d t. अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, one by two integration of t to the power one by two d t. अब देखिए t to the power one by two का हम इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ से हमारा आया वन बाई टू और t to the power one by two plus one upon one by two plus one plus c. अब देखिए इसको और सॉल्व करेंगे तो वन बाई टू यहाँ t to the power three by two upon three by two plus c आया। अब देखिए इस थ्री बाई टू को हम ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ देखिए क्या आ जाएगा, टू अपान थ्री और into one by two, two two cancel हो जाएगा तो क्या, क्या आएगा, one upon three into t to the power three by two plus c. ठीक है, अब देखिए यहाँ से हम इसको लिखेंगे क्या, ये हमारा आ जाएगा वन अपान थ्री टी के स्थान पे जो हमने माना है, क्या माना है, साइन टू एक्स बराबर टी माना है, तो आ जाएगा sine two x to the power three by two plus c, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं question number thirty one. Question number देखिए थर्टी वन क्या है कि sine x upon one plus cos x का होल स्क्वायर। अब देखिए इसको इंटीग्रेट टर्म में हम ये लिखेंगे। अब देखिए वन प्लस कास एक्स बराबर हम क्या मान ले रहे हैं, टी।
अब देखिए वन प्लस कास एक्स बराबर टी मानेंगे तो वन का क्या हो जाएगा इंटीग्रेशन जीरो, तो जीरो हमने नहीं लिखा। कास एक्स का क्या हो जाएगा माइनस साइन एक्स और डी टी का क्या हो जाएगा d t by d x, d x जब इधर ले आएंगे तो क्या आ जाएगा minus sine x d x बराबर डी टी, तो यहाँ साइन एक्स डी एक्स बराबर क्या आ जाएगा माइनस डी टी। अब हम इसमें रखेंगे इसमें, तो यहाँ देखिए हम रख रहे हैं तो क्या हमारा आ जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ वन अपान इतने की वैल्यू हमने टी माना तो टी स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ से साइन एक्स डी एक्स बराबर क्या आया है माइनस डी टी, तो यहाँ माइनस डी टी हो जाएगा। अब माइनस है तो हम बाहर कर ले रहे हैं, तो यहाँ integration of one upon t square को हम क्या लिख सकते हैं t, t to the power minus two d t. अब इसका हम इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ से देखिए हमारा क्या आ जाएगा t two minus t to the power minus two plus one upon minus two plus one plus c. अब देखिए यहाँ से हम इसको, इसको क्या करेंगे तो यहाँ देखिए minus t to the power यहाँ पर हमारा आया माइनस वन, ठीक है, और अपान यहाँ देखिए माइनस वन, माइनस माइनस देखिए क्या आ जाएगा प्लस, तो यहाँ पर आया हमारा t to the power minus one. अब इसको इधर ले आएंगे तो यहाँ हमारा आ जाएगा one upon t plus c. तो वन अपान टी, टी के स्थान पर जो हमने माना क्या माना वन प्लस कास एक्स बराबर टी, तो यहाँ हम रख देंगे तो वन अपान का वन प्लस कास एक्स और प्लस क्या आ जाएगा हमारा सी, ठीक है। तो ये हमारा क्या आएगा आंसर आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, question number thirty three. Question number देखिए थर्टी थ्री क्या कह रहा है कि one upon one minus tan x का हमें क्या करना है इंटीग्रेट करना है, ठीक है। चलिए करते हैं। तो यहाँ देखिए इंटीग्रेशन ऑफ इंटीग्रेट फॉर्म में हम ये रखेंगे, तो यहाँ से देखिए integration of one upon one minus tan x बराबर क्या होता है sine x upon cos x. अब इसको हम सॉल्व करेंगे इतने को नीचे वाले को, तो यहाँ से देखिए हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ से आएगा, ए, इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आएगा हमारा इंटीग्रेशन ऑफ वन अपान कास से इसमें गुणा करेंगे तो cos x minus sine x upon cos x, cos x ऊपर चला जाएगा तो कास एक्स बटे cos x minus sine x d x आ जाएगा। अब देखिए हम क्या कर रहे हैं, दो से गुणा हम कर रहे हैं इसमें और दो से यहाँ भाग कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए जो हमने भाग किया है उसको हम इधर बाहर कर ले रहे हैं, तो वन बाई टू हमने देखिए बाहर कर लिया, ठीक है।
और देखिए यहाँ हमारा टू कास यक्स बचा, यहाँ देखिए हमारे पास क्या बचेगा, टू कास यक्स बचेगा। तो हम क्या कर लेंगे इसको वन बाई टू इंटीग्रेशन आप हमारे पास बचा टू कास यक्स अपान बचा cos x minus sine x. अब इसको देखिए हम ये कर लेंगे वन बाई टू, इसको लिखेंगे cos x plus cos x, क्योंकि टू कास यक्स है, अपान यहाँ देखिए cos x minus sine x ये हो जाएगा। अब देखिए इतना हो गया तो हम क्या करेंगे, इसमें माइनस साइन यक्स जोड़ घटाएंगे और प्लस साइन यक्स इसमें जोड़ेंगे। तो यहाँ से देखिए हमने जोड़ा तो क्या हुआ, यहाँ से हम्म यहाँ देखिए हमने किया तो यहाँ हमने क्या ले लिया, cos x minus sine x एक साथ ले लिया, plus cos x plus sine x साथ ले लिया, और बटे यहाँ देखिए cos x minus sine x और ये डी एक्स आ गया। अब देखिए हम इसको अलग अलग ब्रेक करेंगे तो वन बाई टू हमारा बाहर है। अब इंटीग्रेशन ऑफ हमारा क्या हो जाएगा, ये देखिए ये दोनों, तो cos x minus sine x बटे cos x minus sine x d x और प्लस यहाँ देखिए हमारा क्या होगा, integration of cos x plus sine x बटे ए वाला cos x minus sine x d x हो, हो जाएगा। अब देखिए इसको हम और सॉल्व करेंगे, यहाँ देखिए ये दोनों हमारा कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा क्या, यहाँ one by two integration of one d x और यहाँ देखिए प्लस है, ठीक है। फिर इंटीग्रेशन ऑफ ये देखिए हमारा cos x plus sine x है, तो ये देखिए cos x plus sine x है, ठीक है, और upon cos x minus sine x d x, ठीक है। अब देखिए इसको और यहाँ ध्यान दीजिए ये माइनस है नहीं, ठीक है, ये कट किया गया है, ठीक है, ये नहीं है माइनस, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम क्या मानेंगे, हम मानेंगे cos x minus sine x, ये तो इसकी तो वैल्यू आ जाएगा, तो वन बाई टू इसकी वैल्यू एक्स आ गया, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए cos x minus sine x बराबर हम मान ले रहे हैं टी। अब इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, कास एक्स का क्या हो जाता है माइनस साइन एक्स और माइनस साइन एक्स का कास एक्स, तो डी एक्स बराबर डी टी, माइनस कॉमन ले लेंगे तो यहाँ देखिए क्या आ जाएगा cos x plus sine x और डी एक्स बराबर डी टी। अब देखिए यहाँ से हम इसको क्या लिखेंगे, cos x plus sine x d x बराबर माइनस डी टी हो जाएगा। अब इसकी वैल्यू रखेंगे तो यहाँ देखिए वन बाई टू है तो वन बाई टू इतने की वैल्यू क्या आ गया यक्स माइनस <clears throat> माइनस क्यों आया, क्योंकि ये देखिए माइनस डी टी है तो माइनस हमने बाहर कर लिया। तो इंटीग्रेशन ऑफ यहाँ देखिए cos x plus sine x d x बराबर कितना है हमारा, ए है डी टी, तो यहाँ डी टी और बाई इतना बराबर हमने टी माना, डी टी बाई टी आ गया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से देखिए हमारा आ जाएगा one by two x minus इतने का इंटीग्रेट करेंगे लाग टी प्लस सी। अब यक्स इसमें वन बाई टू से गुणा कर देंगे तो x by two minus one by two log t का मान हमने क्या माना था, cos x minus sine x, तो cos x minus sine x plus c, ये हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 37। ठीक है, दैट इज लास्ट क्वेश्चन। यहाँ देखिए क्या है कि x cube into sine tan inverse x power four upon one plus x to the power eight, इसका इंटीग्रेट करना है। तो इंटीग्रेट फॉर्म में हम ये रखेंगे। अब देखिए हम क्या कर रहे हैं, tan inverse x power four बराबर हम टी मान रहे हैं। अब टी मानेंगे, देखिए इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ से देखिए डी बाई डी टी और यहाँ चेन रूल अप्लाई करेंगे, tan inverse t into d by d x x power four, क्योंकि एक्स पावर फोर बराबर हम क्या मान रहे हैं, ठीक है, टी मान रहे हैं। तो चेन रूल अप्लाई करेंगे तो one upon one plus t square और यहाँ पर इंटू इसका क्या आ जाएगा फोर एक्स क्यूब। अब देखिए टी की जगह हम क्या लिखेंगे, एक्स पावर फोर बराबर हमने माना है टी, तो एक्स पावर फोर का होल स्क्वायर आ जाएगा। तो यहाँ से हमारा आएगा क्या डिफ्रेंसिएशन, यहाँ से आ जाएगा four x cube one upon x power four square बराबर यहाँ आया d t by d x. ठीक है, अब देखिए इसको हम और सॉल्व करेंगे तो यहाँ से देखिए हमारा आया four x cube upon four x cube upon one plus x to the power eight d x बराबर डी टी आ गया। तो यहाँ से देखिए x power four x cube upon one plus x to the power eight d x बराबर आ जाएगा डी टी बाई फोर। अब देखिए डी टी बाई फोर आया तो इसकी वैल्यू रखेंगे, तो यहाँ देखिए इसकी वैल्यू हम रखेंगे तो क्या हमारा आ जाएगा, integration of one upon four, इसमें कांस्टेंट है तो वन अपान फोर बाहर हमने ले लिया, integration of sine और टी का मान चूँकि हमने tan inverse t tan inverse x power four बराबर टी माना है तो यहाँ साइन टी और इतने का मान, इतने का मान टोटल कितना है डी टी बाई फोर, तो वन बाई फोर हमने कॉमन लिया तो यहाँ बचा डी टी। अब इसका इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ देखिए one by four sine t d t, तो साइन टी का क्या हो जाएगा minus cos t plus c हो जाएगा। अब इसमें रख देंगे तो यहाँ आ जाएगा minus one upon four cos tan inverse x power four t के स्थान पर रखेंगे और प्लस सी, तो ये हमारा क्या आएगा आंसर इतना आएगा। क्या आएगा minus one upon four cos tan inverse x power four plus c, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आएगा, ठीक है। Thank you, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you.